नन्ही लाल चुन्नी। दोस्तों यहाँ पे जो नन्ही लिखा है देखिए न फिर आधा न और ह में बड़ी ई की मात्रा है, कैसे पढ़ेंगे इसको? नन्ही, नन्ही। यहाँ पे देखिए ये लिखा है चुन्नी, देखिए चू आधा न फिर पूरा न और बड़ी ई की मात्रा है, ऐसे चुन्नी। न पे जोर लग रहा है, बड़ी ई की भी मात्रा है। नमस्कार दोस्तों, हमारे online tuition adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस class में आपको ऐसे ही एक स्टोरी पढ़ाएंगे जिसका नाम है नन्ही लाल चुन्नी। यह बहुत इंपॉर्टेंट कहानी है दोस्तों और बहुत मज़ेदार कहानी भी है। इस कहानी में एक छोटी सी बच्ची की कहानी है जो उसके माता-पिता और दादी के साथ क्या होता है, कैसे कहानी में क्या होता है आगे पढ़ेंगे हम लोग। हम लोग का मेन मकसद रहेगा दोस्तों शब्दों को पढ़ना सीखना, किस तरह से हम लोग शब्दों को अच्छे से पढ़ पाएंगे, कहाँ पे कौन सी मात्रा का उच्चारण कैसे करेंगे, कैसे संयुक्त अक्षर को हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे, तो ये इन सब चीज़ों पर हम लोग ध्यान देंगे इस class में। तो आइए यहाँ से हम लोग एक एक शब्दों को खूब आराम से पढ़ते हैं, पूरे अच्छे से प्रोनाउंस करके, ताकि आपको पढ़ने आ जाए। यहाँ से पढ़ेंगे, एक बार की बात है, एक बार की बात है, एक छोटी सी बच्ची, देखिए चाचा संयुक्त है, इसको पढ़ेंगे बच्ची, अपने माता-पिता के साथ एक गांव में रहती थी। वह अपने माता-पिता से ज्यादा, क्या पढ़ेंगे इसको, ज्यादा, आधा ज है, य में आ की मात्रा है, दा है, ज्यादा अपनी दादी से प्यार करती थी। वो अपने माता-पिता से ज़्यादा अपने दादी से प्यार करती थी। उसकी दादी गांव के दूसरी ओर रहती थी। उसकी दादी जो थी वो गांव की दूसरी ओर रहती थी, जो कि जंगल से होकर निकलता था, जो कि जंगल से होकर निकलता था। छोटी बच्ची की दादी ने उसे एक बार लाल रंग का एक हुड तोहफे में दिया था। उसकी जो दादी थी एक बार एक लाल रंग का हुड उसे तोहफे में दिया था। हर बच्चा का उसके दादी से बहुत लगाव रहता है, दादा दादी से, माता पिता से ज़्यादा लगाव दादा दादी से रहता है, क्योंकि दादा दादी बच्चे को जल्दी मारते डांटते नहीं है, बहुत प्यार करते हैं। यहाँ पे देखिए, जिसे वो हमेशा पहने रहती थी, जिसे वो हमेशा पहने रहती थी, इस कारण लोग उसे लिटिल रेड राइडिंग हुड यानी नन्ही लाल चुन्नी के नाम से बुलाते थे। लोग उसे नन्ही लाल चुन्नी के नाम से बुलाते थे। ऐसे छोटा बच्चा को दोस्तों जो भी प्यारा लगता है, जैसे उसका एक्टिविटी होता है उसी के अनुसार उसका नाम रख दिया जाता है, वैसे ही बुलाने लगता है लोग, ठीक है। लिटिल रेड राइडिंग हुड यानी वही नन्ही लाल चुन्नी अक्सर अपनी दादी से मिलने जाया करती थी। वो जो छोटी बच्ची थी अक्सर अपने दादी से मिलने जाया करती थी। यहाँ पे इसको राइडिंग पढ़ेंगे, ये है अक्सर। यहाँ पे देखिए ज़्यादातर, ठीक ना, ऐसे ऐसे वर्ड हैं, खूब ध्यान से देखेंगे आप। यहाँ से पढ़ते हैं, वह ज़्यादातर समय वहाँ रहती थी और फिर अपने घर चली आती थी। ज़्यादा से ज़्यादा समय अपने दादी के पास रहती थी और फिर घर चले आती थी। दादी भी लिटिल राइडिंग हुड को बहुत पसंद करती थी, दादी भी उसे बहुत पसंद करती थी। एक बार लिटिल रेड राइडिंग हुड की दादी की तबीयत अचानक खराब हो गई। एक बार उसकी तबीयत जो थी अचानक खराब हो गई। इस वजह से वह उससे ज़्यादा नहीं मिल पाती थी। इस वजह से वह अपने दादी से ज़्यादा नहीं मिल पाती थी। उसे इस बात का बहुत दुख था, उसे इस बात का बहुत दुख था। तभी उसे पता चला कि उसकी मम्मी दादी के लिए भोजन और दवाइयाँ लेकर जा रही है। तभी पता चला कि उसके मम्मी जो है उसके दादी के लिए भोजन और दवाइयाँ लेकर जा रही है। वह दौड़ी दौड़ी अपनी मम्मी के पास पहुंची। वह दौड़ी दौड़ी अपनी मम्मी के पास पहुंची और पूछा, माँ आप ये भोजन और दवाइयाँ किसके लिए लेकर जा रही हो? आप ये भोजन और दवाइयाँ किसके लिए लेकर जा रही हो? वो छोटी बच्ची माँ से अपने पूछती है। इस पर लिटिल रेड राइडिंग हुड की माँ ने कहा, यानी छोटी लाल चुन्नी मुन्नी के माँ ने कहा, बेटा मैं ये भोजन और दवाइयाँ तुम्हारी दादी के लिए लेकर जा रही हूँ। ये भोजन और दवाइयाँ तुम्हारी दादी के लिए लेकर जा रही हूँ। यह सुनकर लिटिल रेड हुड खुश हो गई। यह सुनकर बहुत खुश हुई और माँ से कहने लगी, खुश हो गई और माँ से कहने लगी कि क्या मैं ये भोजन और दवाइयाँ दादी के लिए लेकर जाऊँ? क्या मैं यह भोजन और दवाइयाँ जो है दादी के लिए लेकर जाऊँ? मुझे उनसे मिलना है, मुझे उनसे मिलना है। लिटिल रेड राइडिंग हुड की माँ राजी हो गई, उसकी माँ राजी हो गई और उसे भोजन और दवाइयों की थैली देकर कहने लगी, उसे भोजन और दवाइयों की थैली देकर कहने लगी, ठीक है तुम जाओ, लेकिन ध्यान रहे कि सही रास्ते से जाना और रास्ते में किसी अजनबी से बात नहीं करना, और रास्ते में किसी भी अजनबी से बात नहीं करना। यह सुनकर लिटिल हुड ने कहा, यह सुनकर लिटिल हुड ने कहा, ठीक है माँ, मैं सीधे दादी माँ के घर ही जाऊंगा। ठीक है, मैं सीधे दादी माँ के घर ही जाऊंगा। इतना कहकर छोटी बच्ची ने अपनी दादी का दिया हुआ हुड पहना और माँ को बाय बाय बोलकर जंगल के उस पार के गांव से जाने के लिए निकल पड़ी। वो बच्ची लेकर निकल पड़ी। वह जंगल के रास्ते आगे बढ़ने, मतलब कि बढ़ते चली गई। वह जंगल के रास्ते आगे बढ़ते चली गई। जंगल में कुछ दूर जाने के बाद, जंगल में कुछ दूर जाने के बाद ही उसके टोकरी से निकलने वाली खुशबू ने एक सो रहे भेड़िए को जगा दिया। उसके जो टोकरी से सुगंध निकल रहे थे, उस उस सुगंध से एक भेड़िया जो सो रहा था जग गया। भेड़िए की नज़र उस छोटी बच्ची पर पड़ी। भेड़िए की नज़र उस छोटी बच्ची पर पड़ी। उसे देखकर वह मन ही मन बहुत खुश हुआ और सोचा, अरे वाह, एक नन्हा शिकार, लेकिन यह जा किस तरह रही है, यह जा किस तरफ रही है। वो भेड़िया सोचा कि छोटा शिकार है लेकिन ये जा किस तरफ रही है। भेड़िया तुरंत, देखिए यहाँ पे, भेड़िया तुरंत लिटिल हुड के पास पहुंचा और कहा, भेड़िया तुरंत लिटिल हुड के पास पहुंचा और कहा, कैसी हो प्यारी बच्ची, क्या तुम ये स्वादिष्ट खाना मुझे चखने के लिए दोगी? क्या मुझे ये स्वादिष्ट खाना मुझे चखने के लिए दोगी? भेड़िए का सवाल सुनकर छोटी बच्ची पहले तो डर गई, लेकिन फिर डरते हुए कहा, मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं ये भोजन आपको नहीं दे सकती। मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं ये भोजन आपको नहीं दे सकती। या मैं अपनी बीमार, देखिए ब में बड़ी की मात्रा है, बीमार दादी के लिए लेकर जा रही हूँ। यह भोजन मैं अपने बीमार दादी के लिए लेकर जा रही हूँ, जो अकेले रहती है। जो कैसे रहती है? अकेले रहती है। इसके बाद लिटिल रेड राइडिंग हुड ने थोड़ा सोचा और अपनी थैली से एक सेब निकालकर भेड़िए को देते हुए कहा, आप ये खा लीजिए, आप ये खा लीजिए। भेड़िए ने लिटिल रेड राइडिंग हुड के हाथ से सेब ले लिया और मन ही मन सोचने लगा, वाह, इसकी दादी भी अकेली रहती है, वाह, इसकी दादी भी अकेली रहती है, तो पहले इसकी दादी को ही निगलता हूँ और बाद में इसे, लेकिन तब तक इसे रोक कर रखना होगा, तब तक इसे रोक कर रखना होगा। इसके बाद भेड़िए ने लिटिल रेड राइडिंग हुड से कहा, भेड़िए ने लिटिल रेड राइडिंग हुड से कहा, अरे सुनो, जरा रुको और मेरी बात तो सुनो। मुझे पता है कि तुम्हारी बीमार दादी माँ कैसे ठीक हो सकती है।
यह सुनकर छोटी बच्ची खुश हो गई और भेड़िए से कहने लगी, सच में? पर कैसे? क्या आप मुझे बता सकते हैं कि वह जल्दी कैसे ठीक होगी? क्या आप मुझे बता सकते हैं कि वह जल्दी कैसे ठीक होगी? इस पर भेड़िए ने कहा, हाँ हाँ, मैं तुम्हें वो तरीका ज़रूर बताऊंगा। इसके लिए तुम्हें जंगल से कुछ स्ट्रॉबेरी तोड़नी होगी। इसके लिए तुम्हें जंगल से कुछ स्ट्रॉबेरी तोड़नी होगी। इन स्ट्रॉबेरीज में जादुई शक्तियां हैं जिसे खाते ही तुम्हारी दादी एकदम से ठीक हो जाएंगी। जिसे खाते ही तुम्हारी दादी एकदम से ठीक हो जाएंगी। भेड़िए की बात सुनकर लिटिल हुड ने कहा, अरे वाह, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं अभी जाकर थोड़ी सी स्ट्रॉबेरी ले लेती हूँ। इतना कहकर लिटिल हुड स्ट्रॉबेरी तोड़ने चली गई। इतना कहने के बाद वो तोड़ने चली गई। दूसरी तरफ चालाक भेड़िए ने योजना बनाई कि पहले दादी माँ के घर चलते हैं। दरअसल भेड़िए ने यह अच्छे से सोच लिया था कि वह सबसे पहले दादी माँ को और फिर नन्ही लिटिल हुड को निगलेगा। भेड़िया सोच लिया था सबसे पहले दादी माँ को फिर छोटी बच्ची को निगलेगा। इसके बाद भेड़िया दादी माँ की घर की ओर चल पड़ा। दादी के घर पहुंचकर भेड़िए ने देखा कि वह पलंग पर आराम से सो रही है। वह जैसे ही घर में घुसा, दादी माँ जग गई और भेड़िए को देखकर चौंक गई। भेड़िए को देखकर चौंक गई। उसने भेड़िए से पूछा कि तुम यहाँ क्यों आए हो? इस पर भेड़िए ने कहा, तुम्हें और तुम्हारी पोती को खाने। इसके बाद दादी माँ ने उसे भगाने की कोशिश की, लेकिन भेड़िया नहीं माना और वह दादी माँ को निगल गया। नहीं माना और वह दादी माँ को निगल गया।
दुष्ट भेड़िए के पेट में बड़ा सा पत्थर डाल दिया और दादी माँ ने उसके पेट सिल दिया। क्या किया कि उसके पेट में बड़ा सा पत्थर डाल दिया और दादी माँ ने उसके पेट सिल दिया। भेड़िए के पेट से बाहर निकलते ही नन्ही लाल चुन्नी ने सबसे पहले अपनी दादी माँ से पूछा, दादी माँ आप ठीक तो हैं ना? उस भेड़िए ने आपको कुछ नुकसान तो नहीं पहुंचाया ना? इस पर दादी माँ ने कहा, दादी माँ ने क्या कहा, नहीं मेरी बच्ची, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे कुछ नहीं हुआ है। इसके बाद दादी माँ, नन्ही लिटिल हुड और लकड़हारा तीनों घर के दरवाजे के पीछे छिपकर दुष्ट भेड़िए के नींद से जागने का इंतजार करने लगे। उसके जागने का इंतजार करने लगे। कुछ देर बाद भेड़िया नींद से जागा तो उसे महसूस हुआ कि उसका पेट काफ़ी भारी है। उसने सोचा कि शायद उसने दादी माँ और लिटिल हुड को निगला है, इस कारण उसका पेट भारी हो गया है। इसके बाद वह नदी किनारे पानी पीने के लिए निकल गया। नदी किनारे पानी पीने के लिए निकल गया। जैसे ही भेड़िया पानी पीने के लिए नदी किनारे नीचे झुका, वह नदी में ही गिर जा गिरा। इसके बाद दादी माँ, लिटिल हुड और लकड़हारा बहुत खुश हुए और वापस अपने घर की ओर चल पड़े। घर पहुंचकर लिटिल हुड ने अपनी दादी माँ से वादा किया कि वह आगे से कभी भी किसी अजनबी से बात नहीं करेगी और साथ ही उसने अपनी और दादी माँ की जान बचाने के लिए लकड़हारे को शुक्रिया कहा। लकड़हारे को शुक्रिया कहा। फिर तीनों ने एक साथ हंसी खुशी पूरा दिन बिताया और मज़े से बैठकर चॉकलेट केक खाया। इस कहानी से क्या सीख मिलती है दोस्तों? इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें हमेशा बड़ों की बात माननी चाहिए और अजनबी लोगों पर कभी भरोसा नहीं करनी चाहिए। ऐसा नहीं करने से हमें परेशानियां का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों यह स्टोरी कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा और यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक कर लीजिए। चलिए दोस्तों आज की class यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले class में। जय हिंद।